क्रांतिकारी जय भीम, इंकलाब जिंदाबाद। मैं हूँ लक्ष्य सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं Lakshya Ambedkarvadi यूट्यूब चैनल। दोस्तों 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस पर हम जहाँ गणतंत्र दिवस बेहद ही हर्ष उल्लास से मना रहे थे, वहीं दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर ट्रेन चलने और छात्रों के चक्का जाम करने की फ़ोटो और वीडियो वायरल हो रही थी। आज हम जानेंगे कि आखिर ऐसा क्यों, क्या हुआ कि रेलवे के छात्रों को इतना बड़ा प्रदर्शन करना पड़ा और क्यों कहीं-कहीं पे प्रदर्शन काफ़ी उग्र भी हो गया। आइए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले हम बात करेंगे आरआरबी। आरआरबी का मतलब होता है railway recruitment board, R R B यानी रेलवे बोर्ड। ये एक परीक्षा है जिसे रेल, रेलवे द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है और इसके अंतर्गत goods guard, senior commercial, ticket clerk, senior clerk typist, junior account assistant जैसे पद होते हैं, जिसके लिए हर पद की एक अपनी सैलरी है। ये तो हो गए कुछ महत्वपूर्ण और एक इंट्रोडक्शन जानकारी। अब आते हैं मेन पार्ट पे, जो कि छात्रों का प्रोटेस्ट क्यों हुआ। जब 2019 में लोकसभा के चुनाव करीब थे, तब सरकार ने 23 फरवरी 2019 में रेलवे में ग्रुप डी, ग्रुप डी में 1 लाख भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया। कब? 23 फरवरी को, जब लोकसभा के चुनाव करीब आ रहे थे, तब 2019 की बात है, जिसके लिए 1 करोड़ से ज़्यादा छात्रों ने फॉर्म भरे। अब आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भर्ती पद, पद निकाले गए 1 लाख के लिए और आवेदक 1 करोड़ से भी ज़्यादा हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बेरोज़गारी है भारत में। लेकिन आवेदन पत्र भरने के बाद 2 साल तक कोई नियुक्ति नहीं हुई। 2 साल तक परीक्षा ही नहीं हुई, माफ़ कीजिए, नियुक्ति नहीं, परीक्षा ही नहीं हुई। क्योंकि जानते हैं क्यों? क्योंकि आपको मंदिर, मस्जिद, हिंदू राष्ट्र और हिंदू धर्म खतरे में है जैसे फालतू और घटिया मुद्दों से आपको उलझाए रखा और आपके दिमाग की तर्क की शक्ति को ख़त्म करना चाहा। फिर फरवरी 2021 में पीयूष गोयल ये कहते हैं कि इसके लिए परीक्षा की जो एजेंसी होती है उसे नियुक्त कर दिया गया है। कब कहते हैं? परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी किया गया 2019 में, दो साल बीत गए, अभी तक कोई परीक्षा नहीं। ठीक, अब 2021 में भारत के रेल मंत्री जो थे पीयूष गोयल, उन्होंने कहा कि हमने एजेंसी निकाल दी है, यानी नियुक्त कर दी गई है। मेरा यह रेल मंत्रालय से सवाल है, क्या रेल मंत्रालय सो रहा था? क्या पूरा रेल मंत्रालय जो है, जो रेल मंत्रालय है वो सो रहा था? जो दो साल बाद नींद नींद खुली तो एजेंसी नियुक्त कर दी गई। जो दो साल बाद नींद खुली तो आपने एजेंसी नियुक्त कर दी। फिर 24 जनवरी 2022 को, यानी एक साल बाद, रेलवे ने एक और नोटिफिकेशन जारी किया कि अब इसकी परीक्षा 7 मार्च से 15 मार्च तक होगी, वो भी दो चरणों में। पटना में स्टूडेंट्स को देरी के अलावा इस बात पे भी गुस्सा है कि उन्हें परीक्षा के दो चरणों के नाम पर उन्हें लटकाने और परीक्षा को 2024 अगले चुनाव तक टालने की कोशिश की जा रही है और छात्रों के साथ यह खिलवाड़ किया जा रहा है, उनके भविष्य के साथ यह खिलवाड़ किया जा रहा है। आप खुद गौर लगाइए, 2019 में जब लोकसभा चुनाव करीब थे तब यह नोटिफिकेशन जारी किया गया, दो साल हुआ कुछ नहीं हुआ। उसके बाद जवाबदेही में पीयूष गोयल जी ने कहा कि नियुक्ति एजेंसी की नियुक्ति कर दी गई है, परीक्षा जो तय परीक्षा कराती है उसकी। फिर अब अब फिर विधानसभा का चुनाव है, उत्तर प्रदेश में चुनाव है, पंजाब में चुनाव है, इस वजह से यह दबाव बना है कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया कि भैया हम परीक्षा लेंगे, वो भी दो चरणों में। और हो सकता है, ज़रूर हो सकता था कि यार यदि छात्र प्रोटेस्ट ना करते तो 2024 तक इसको लटका, इस परीक्षा को टाल दिया जाता, लटका दिया जाता। अब हम आते हैं एनटीपीसी पर, यानी non technical popular categories, non technical एनटीपीसी एनटीपीसी यानी non technical nickel non technical popular categories categories. यह भी एक परीक्षा है जिसे भारतीय रेल करवाती है, जिसके अंतर्गत senior train clerk, chief train clerk, senior commercial commercial ticket clerk जैसी नौकरियाँ होती हैं और इसके अपने अपने एक सैलरी होती है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे। 28 फरवरी 2019 में फिर जब चुनाव चुनाव वही लोकसभा के चुनाव जब करीब थे, 28 फरवरी 2019 में जब लोकसभा चुनाव करीब थे, तब सरकार द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया कि हम सवा करोड़ से अधिक, नहीं सॉरी, नोटिफिकेशन जारी किया, माफ़ कीजिएगा, नोटिफिकेशन जारी किया और सवा करोड़ से अधिक छात्रों ने, युवाओं ने फॉर्म भरा, लेकिन आज तक कोई नियुक्ति नहीं हुई। मार्च अप्रैल 2019 में फॉर्म भरकर परीक्षा की तैयारी करते करते जब सितंबर 2020 आ गया, तब छात्रों ने ताली थाली बजाई, तब जाके भाई मंत्रालय की आँख खुली, भैया छात्रों को उनका हक अधिकार दिया जाए, कुछ तो दिया जाए। तब जाके रेल मंत्रालय की आँख खुली, नींद से उठे, उठा मंत्रालय। तब तब सितंबर 2020 में जब सितंबर 2020 आ गया तो ताली थाली बजाई, रेलवे बोर्ड नींद से खुला। ठीक, प्रदर्शन के कारण दिसंबर 2020 में रेलवे बोर्ड ने कहा कि पैंतीस हजार दो सौ सतहत्तर पद के लिए परीक्षा होगी। यहां परीक्षा की एक प्रक्रिया तो पूरी हुई भाई, कि कम से कम उनके प्रोटेस्ट करने के बाद ये तो कहा गया परीक्षा इतने पदों के लिए होगी और परीक्षा हुई। इसी साल जनवरी के दूसरे हफ्ते में इसका रिजल्ट निकला। एनटीपीसी का इसी साल जनवरी के दूसरे हफ्ते में इसका रिजल्ट निकला। अब उम्मीदवारों का कहना है, यानी कि छात्रों का कहना है कि भर्ती से भर्ती से संख्या 20 गुना ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब जो भर्ती की गई है उसे 20 गुना ज़्यादा भर्ती होनी चाहिए, ऐसा रेल मंत्रालय ने वादा किया था। रेलवे बोर्ड ने कहा इस पर कि संख्या तो 20 गुना ज़्यादा ही है, जबकि एक ही छात्र का नाम दो दो पद पर है, इससे बाकी उम्मीदवार पीछे रह गए हैं।
यहाँ एनटीपीसी में एक और मामला है, वो यह है कि ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएट को एक ही पेपर दिया गया सॉल्व करने के लिए। उसमें क्या हुआ, जिसमें ग्रेजुएट जो थे उन्होंने बाजी मार ली। यानी भाई जो ग्रेजुएट हैं, जो इंटर पास करके जो B M A, B S C, M S C कर चुके थे, जो ग्रेजुएट हो चुके थे, उनके लिए पेपर आसान हुआ और उनके कट ऑफ्स कम हुए, जबकि ट्वेल्थ पास के लिए कट ऑफ ज़्यादा हुए और उनके मार्क्स ज़्यादा कटे गए और इस वजह से वह अपनी नौकरी से वंचित रह गए और एक ही आदमी को दो-दो पद पर दे दिया गया। क्या गुंडा राज खत्म हो गया? मैं उत्तर प्रदेश की सरकार से यह सवाल है कि आखिर वो कौन लोग हैं जो छात्रों को उनके कमरे में घुस करके उनको बेरहमी से पीट रहे हैं और उनको ऐसा कौन सा संवैधानिक अधिकार दिया है कि जिससे छात्रों को वो पीट रहे हैं और बल्कि छात्र ही नहीं, उज्जवल भविष्य को वो पीट रहे हैं और भविष्य खराब कर रहे हैं और तबाह कर रहे हैं। हम इस बात की भी कड़ी निंदा करते हैं कि जिन्होंने बिहार में ट्रेनों को आग के हवाले कर दिया और बिहार की राज्य सरकार से अनुरोध है कि जिन्होंने इस आंदोलन को उग्र बनाया और जिन्होंने छात्रों को उग्र करने के लिए उकसाया, उन्हें जल्द से जल्द गिरफ्तार कर जेल में बंद किया जाए। मगर मैं फिर कहता हूँ, वो कौन लोग हैं जिनसे आपको बचना है और वो कौन लोग हैं जिन्हें आप पहचानें और अपने उन्हें छोड़कर अपने भविष्य की ओर ध्यान दें। और एक बार फिर से मैं उत्तर प्रदेश की केंद्र राज्य सरकार से सवाल है कि आखिर जब आचार संहिता जब लागू थी, प्रयागराज में छात्रों को क्यों पीटा गया? आखिर उन पुलिस वालों को क्या अधिकार है उन छात्रों को पीटने का? इसी साथ आज के लिए सिर्फ इतना ही। जय भीम, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।